Hello friend, welcome to my YouTube channel let's play with stock market. बात करेंगे पंजाब नेशनल बैंक के बारे में, जो कि आज दस रुपये से भी ज़्यादा की गिरावट के साथ क्लोजिंग देखने को मिली है। तो इस गिरावट के पीछे क्या रीजन है, कुछ बड़े राज छुपे हैं फ्रेंड्स क्वार्टर टू के नतीजों में, जिसके बारे में आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करने की कोशिश करूंगा। वैसे तो नतीजे देखने में काफ़ी अच्छे देखने को मिल रहे हैं, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप अच्छे से समझोगे तो आपको कुछ बड़ा गेम होता हुआ वहाँ पर देखने को मिलेगा। और देखा जाए तो रिसेंटली फोर्टी के आसपास का हाई बनाया था पीएनबी ने और सबको लग रहा था कि फिफ्टी तक जाएगा, पचास रुपये तक जाएगा, लेकिन काफ़ी सारे लोग ट्रैप हो गए, काफ़ी सारे रिटेलर फंस गए अब यहाँ पे। तो आगे क्या ये गिरावट कंटिन्यू रह सकती है, आगे क्या पॉसिबल मोमेंटम देखने को मिल सकता है, उसके ऊपर भी हम टेक्निकली एनालिसिस करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। तो फ्रेंड्स वीडियो के साथ बने रहे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूलें और चैनल पर नया है तो चैनल को अभी ही सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारी प्राइम सर्विस ज्वाइन करना चाहते हैं तो व्हाट्सएप नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप इंक्वायरी कर सकते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पंजाब नेशनल बैंक के क्वार्टर टू के नतीजे आप लोगों के सामने है और यहाँ पे आपको जो सारी वैल्यूज़ देखने को मिलेगी वो इन लैक्स में नजर आएगी। यहाँ पे मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ और जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं जो टोटल इनकम इस बार निकल के आई थी क्वार्टर टू के नतीजों में वो इक्कीस हज़ार दो सौ बासठ करोड़ का टोटल इनकम था, जो कि पिछले साल की बात करें तो पिछले साल क्वार्टर टू में तेईस हज़ार दो सौ अस्सी करोड़ के आसपास का टोटल इनकम था। तो यहाँ पे हमें इनकम में बड़ी गिरावट देखने को मिली है ईयर वन ईयर बेसिस पे and quarter and quarter basis पे भी हमें टोटल इनकम में गिरावट देखने को मिली है फ्रेंड्स। और यहाँ पे अगर मैं एक्सपेंस की बात करूँ तो कंपनी ने किस तरह के खर्चे किए थे वो भी यहाँ पे फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, जो कि इस बार क्वार्टर टू में तकरीबन सत्रह हज़ार दो सौ इकतालीस करोड़ का खर्चा था, जो कि पिछले साल सत्रह हज़ार सात सौ तिरसठ करोड़ का खर्चा था। तो यहाँ पे हमें ईयर वन ईयर बेसिस पे खर्चा ऑलमोस्ट फ्लैट ही देखने को मिल रहा है, लेकिन क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे खर्चे बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पे जो पूरा मामला है फ्रेंड्स इस गिरावट का, वो मामला पूरा यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख पा रहे होंगे जो नेट प्रॉफिट निकल के आया है वो इस बार हमें काफ़ी बढ़िया बढ़ता हुआ देखने को मिला है, फिर भी हमें गिरावट देखने को मिली है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे क्वार्टर टू के नतीजों में ग्यारह सौ पाँच करोड़ का टोटल नेट प्रॉफिट निकल के आया है आफ्टर टैक्स। लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं पिछले क्वार्टर में एक हज़ार तेईस करोड़ का नेट प्रॉफिट था, तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे तो हमें नेट प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिला है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी देखें फ्रेंड्स तो पिछले साल क्वार्टर टू में सिर्फ छः सौ बीस करोड़ का नेट प्रॉफिट था, तो उसके मुकाबले तो यहाँ पे हमें सेवेंटी एट परसेंट का जंप देखने को मिला है फ्रेंड्स नेट प्रॉफिट में ईयर वन ईयर बेसिस पे। तो यहाँ पे तो बड़ी तेज़ी आनी चाहिए फ्रेंड्स, इतना बढ़िया प्रॉफिट किया है कंपनी ने, फिर भी यहाँ पे हमें जो गिरावट देखने को मिली है बैंक में उसके पीछे जो रीजंस है वो फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। जो प्रोविजनिंग फॉर टैक्सेस है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। इस बार ये जो आपको देखने को मिलेगा माइनस तीन सौ पैंतालीस करोड़ का जो टैक्स एक्सपेंस है, जो प्रोविजनिंग फॉर टैक्सेस है वो इंक्लूड नहीं हुए हैं नेट प्रॉफिट में फ्रेंड्स, इसको माइनस किया है इस बार, जिसके चलते यहाँ पे मैं नेट प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। जो कि पिछले क्वार्टर की बात करें तो तीन सौ करोड़ जो कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट है उसमें से माइनस होके यहाँ पे नेट प्रॉफिट निकल के आया है। और पिछले साल क्वार्टर टू की बात करें तो तब भी आप देख सकते थे तीन सौ सत्तानवे करोड़ का जो प्रोविजनिंग फॉर टैक्सेस थे वो भी यहाँ पे नेट प्रॉफिट में से माइनस हुए हैं फ्रेंड्स। लेकिन इस बार फ्रेंड्स माइनस नहीं हुए हैं, जिसके चलते यहाँ पे हमें नेट प्रॉफिट में काफ़ी बढ़िया बढ़ोतरी देखने को मिली है। अगर आप इसको माइनस कर दोगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट निकल के आएगा वो तकरीबन साढ़े आठ सौ करोड़ के आसपास का नेट प्रॉफिट आएगा। तो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेसिस पे आप देखोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे हमें तकरीबन डेढ़ सौ से दो सौ करोड़ का हमें नेट प्रॉफिट डिक्लाइन देखने को मिलेगा friends quarter and quarter basis पे। तो यहाँ पे एक बड़ी हमें गिरावट देखने को मिल रही है नेट प्रॉफिट में। और साथ में नेट एनपीए और ग्रोस एनपीए में भी कुछ खास सुधार देखने को नहीं मिला है, जिसके चलते बाजार ने फ्रेंड्स नतीजों को नेगेटिव लिया और बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली है। लेकिन फ्रेंड्स डरने और घबराने की बात है नहीं। अगर आपने ऊपरी लेवल पे भी पोजीशन बनाई है तो मुझे लगता है कि बहुत ही जल्द आपको पीएनबी रिकवर होता हुआ नजर आएगा और बढ़िया मौका मिल सकता है फ्रेंड्स निचले लेवल पे पोजीशन बनाने का। तो चार्ट्स के ऊपर टेक्निकली एनालिसिस करते हैं कि कौन सा बेस्ट लेवल रहेगा फ्रेश पोजीशन बनाने के लिए और एवरेज करने के लिए। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं पीएनबी का चार्ट मैंने डेली टाइम फ्रेम पे ओपन किया है और यहाँ पे कुछ लाइनें भी ड्रॉ करके रखी है, जो कि एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल था उसको फाइनली ब्रेक भी कर दिया था रिसेंटली, जो कि आप देख सकते हैं 45 का एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल था जहाँ से हमें दो बार बड़ी गिरावट देखने को मिली और इस बार यहाँ पे बढ़िया ब्रेकआउट भी आ गया था। 48 के आसपास ट्रेड कर रहा था, सबको लग रहा था 50 तक जाएगा, 53 तक जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं फ्रेंड्स। नतीजे कहीं ना कहीं हमें डिक्लाइन देखने को मिला है, जिसके चलते हमें यहाँ पे बड़ी गिरावट नज़र आ गई। लेकिन फ्रेंड्स मुझे लगता है कि कल से ही आपको पीएनबी रिकवर होता हुआ नज़र आ सकता है। बढ़िया मौका है 41 40 के रेंज में खरीदारी करने का, जो कि निचले लेवल पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है 38 45 का, और बार बार इसी लेवल के आसपास हमें संभलता हुआ भी पीएनबी नज़र आ ही रहा है। 35 48 के लेवल के आसपास काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस है फ्रेंड्स। मुझे लगता है कि यहाँ तक तो कोई बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन यहाँ से आपको रिवर्सल देखने को मिल सकता है 40 के आसपास से ही फ्रेंड्स। तो मौका मिले तो डेफिनेटली पोजीशन बना लेनी चाहिए 40 के लेवल के आसपास फ्रेंड्स। और ऊपरी लेवल पे पोजीशन बनाई है तो डेफिनेटली होल्ड करें पीएनबी को। मुझे ऊपरी लेवल पे पचपन साठ रुपये तक के टारगेट नज़र आ रहे हैं फ्रेंड्स। और मुझे लगता है कि अब पीएनबी बैंकों में आपको बड़ी तेज़ी देखने को मिलेगी फ्रेंड्स, फिर चाहे वो पीएनबी हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, केनरा बैंक हो, आईडीबीआई बैंक हो, सारे पीएसयू बैंक में आपको बढ़िया रैली नज़र आएगी। क्यों? उसके पीछे बहुत ही बड़ा रीज़न है फ्रेंड्स। मैं चार्ट्स को मंथली टाइम फ्रेम पे ओपन करूंगा तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, आप देख सकते हैं हमें बड़ी गिरावट देखने को मिली है पूरे पीएसयू सेक्टर में, सारे पीएसयू बैंकों में काफ़ी सालों से अंडर परफॉर्म भी कर रहे हैं सारे पीएसयू बैंक। लेकिन फ्रेंड्स अब देखोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे जो ट्रेंड है वो कहीं ना कहीं अब ट्रेंड धीरे धीरे होता हुआ नज़र आ रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे आप देखोगे तो हल्का सा अप ट्रेंड हुआ है बड़ी टाइम फ्रेम पे, मंथली टाइम फ्रेम पे, लेकिन आप वीकली टाइम फ्रेम पे देखोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे आपको क्लियरली समझ में आएगा कि जो ट्रेंड है वो काफ़ी चेंज हो चुका है। आप देख पा रहे हैं अब देख सकते हैं हायर एंड हाई की सिचुएशन देखने को मिल रही है। हायर एंड हाई बना रहा है friends, lower and low and higher and high की सिचुएशन नजर आ रही है और एक कहीं ना कहीं ट्रेंड चेंज होता हुआ देखने को मिल रहा है। तो लंबी अवधि का व्यू है चार पाँच साल के लिए अगर आप pnb bank को होल्ड कर लिया तो मुझे लगता है कि अस्सी नब्बे सौ रुपये तक के भी टारगेट आपको pnb bank दिखा सकता है। तो फ्रेंड्स आप इन लेवल को आउट कर अपना स्टडी कंडक्ट कर अपना फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही किसी भी तरह की कोई पोजीशन बनाए। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करके इंकरेज करना ना भूले और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं इसी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए thank you again for watching this video.